दोस्तों, ये बात काफ़ी समय पहले की है। शहर से दूर एक छोटा सा गांव था। इस गांव के लोगों की ज़िंदगी बड़ी सादगी भरी थी। इन गांव वालों की ज़िंदगी खेती पर ही निर्भर होती थी। सब में मेल मिलाप काफ़ी अच्छा था। इसी गांव में एक इच्छाधारी नाग नागिन का जोड़ा भी था, परंतु इस बात की खबर गांव में किसी और को बिल्कुल न थी, क्योंकि ये नाग नागिन का जोड़ा दिन भर इंसानी रूप में रहा करता था, परंतु सिर्फ रात के समय ही ये अपने असली रूप में आया करते थे। जब ये अपने असली रूप में होते थे तब ये गांव से कुछ दूरी पर घने जंगल में चले जाते थे। यही कारण था कि इनकी असलियत गांव के किसी भी इंसान को मालूम नहीं थी। वहीं दोस्तों, इस इच्छाधारी नाग नागिन के जोड़े के एक बहुत ही सुंदर बेटी भी थी, जिसका नाम था माया। वे दोनों अपनी बेटी से बहुत प्यार करते थे। माया काफ़ी चंचल स्वभाव की थी। जंगलों में अन्य जानवरों का पीछा करना, पेड़ में सबसे ऊपरी शाखा पर चढ़कर दिन भर आराम करना तथा कई अन्य शरारतें वह अक्सर करा करती। माया भी एक इच्छाधारी नागिन होने के साथ कई शक्तियों की मालिक थी। माया जब थोड़ी समझदार हुई तो माया के माता-पिता ने माया को अपनी नागमणि सौंप दी। उसी गांव में दोस्तों एक महेश जी महाराज नाम का तांत्रिक शमशान घाट के पास अपनी कुटिया में रहा करता। वह कई तांत्रिक विद्याएं जानता था, कई काली शक्तियां उसके पास थी और तो और कई आत्माएं उसने अपने वश में करी थी। इसके अलावा वो झाड़ फूंक का काम भी किया करता। एक बार तांत्रिक को अपनी तांत्रिक क्रिया पूरी करने के लिए सांप का कटा सर चाहिए था, जिसके लिए वह जंगल की तरफ गया। वहां उसे माया दिखाई दी गई, जो कि नाग रूप से इंसानी रूप में अपना परिवर्तन कर रही थी। तांत्रिक को समझते देर न लगी कि ये तो एक इच्छाधारी नागिन है। तांत्रिक ने तुरंत अपने झोले से एक बोतल निकाली और जादू टोने की सहायता से माया को वश में कर उस बोतल में कैद कर लिया तथा वापस शमशान घाट अपनी कुटिया के पास ले आया। उस तांत्रिक ने माया को जंगल में मनुष्य रूप धारण करते देखा था। उसी समय वह उसके रंग रूप से मोहित हो गया था। उसमें हवस की भावना जाग गई थी। उसने माया को अपने वश में काबू कर उसके साथ जबरदस्ती करी और फिर जब उसका मन भर गया तो उसने माया को मारकर उसी बोतल में वापस डाल दिया और उसके माँ-बाप की दी नागमणि भी छीन ली। उधर माया के माँ-बाप नाग रूप धारण कर हर जगह अपनी बेटी माया को ढूंढ रहे थे और ढूंढते ढूंढते वे शमशान उस तांत्रिक की कुटिया के पास तक जा पहुंचे। दोस्तों, एक इच्छाधारी नाग नागिन के अगर आसपास कहीं भी नागमणि हो तो उन्हें तुरंत पता लग जाता है कि वह नागमणि किस तरफ है।
वे दोनों जान चुके थे नागमणि तांत्रिक की कुटिया में है और माया भी वहीं होगी। उस समय तांत्रिक कुटिया से बाहर गया हुआ था। जब नागिन और नाग दोनों ने देखा कि एक बोतल में बंद उनकी बेटी मरी पड़ी है तो उनके दुख का ठिकाना न रहा। दोनों बिलख बिलख कर रो पड़े। अब दोनों की आंखों में क्रोध था। वे अपनी बेटी का बदला लेना चाहते थे। नागिन ने उठ सबसे पहले अपने नागमणि को आज़ाद किया, जिसको तांत्रिक ने अपनी काली शक्तियों की सहायता से सुरक्षा घेरे में रखा था, ताकि उसके अलावा नागमणि कोई भी साधारण इंसान छू न सके। परंतु जब नागिन क्रोध में होती है तो वो अपनी शक्तियां कई गुना बढ़ा सकती हैं। जब तांत्रिक अपने कुटिया में आया तो नाग नागिन को वहां देख वो हैरान था, परंतु उसे अपनी तांत्रिक शक्तियों पर बड़ा घमंड था। वो नाग नागिन को धमकी देते हुए बोला, अगर अपनी जान की सलामती चाहते हो तो यहाँ से भाग जाओ, वरना तुम्हारा भी वही हाल होगा जो तुम्हारी बेटी का मैंने किया। गुस्से से तमतमाई नागिन जब उस तांत्रिक पर वार करने आगे बढ़ी तो तांत्रिक ने नागिन पर अपनी काली शक्तियाँ छोड़ दी, जिसको नाग ने नागमणि की सहायता से तुरंत भस्म कर दिया। नागिन ने उस तांत्रिक को लपेट कर कस के जकड़ लिया और जब तक नहीं छोड़ा जब तक तांत्रिक की जान न निकल गई। इस तरह उन दोनों ने अपने बेटी का बदला ले लिया तथा फिर वे जंगल की तरफ चले गए और फिर उसके बाद से कभी भी गांव की तरफ वापस नहीं लौटे।